इवनिंग, नमस्कार सभी को। भाई कैसे हो? तो सबसे पहले बिल्कुल एक छोटी सी माफ़ी होगी, मैं टाइम पे थोड़ा सा लेट पहुंचा और कोई नहीं। देखो क्लासेस जो होती हैं वो रोज़ाना चलती हैं, means Monday to Friday daily class होती हैं। और देखो आज की क्लास में मैं जो आपको स्टेट्स ऑफ इंडिया के बारे में बताने वाला हूँ, और जनरली स्टेट्स के बारे में जो चीज़ें पूछी जाती हैं ना, वो जनरली चीज़ें पूछी जाती हैं स्टेट्स के बारे में किससे, आपके कैपिटल से। अगर पिछली बार का मैं rimc का पेपर देखूं तो पिछली बार के rimc के पेपर में स्टेट्स का कैपिटल पूछा था। तो बच्चे कहते हैं क्या सर स्टेट्स का कैपिटल याद करना ज़रूरी है? देखिए बिल्कुल स्टेट्स का कैपिटल याद करना ज़रूरी है, ठीक है ना। हाँ, सीएम जो होगा या गवर्नर जो होगा वो हम बाद में भी कर सकते हैं, है ना। सीएम गवर्नर जो होता है वो हम थोड़ा बाद में भी कर सकते हैं, लेकिन स्टेट्स का कैपिटल होना बहुत ज़रूरी है, हमें याद होना, ठीक है। सबसे पहली चीज़, एक छोटा सा मैप लो, पॉलिटिकल मैप ऑफ इंडिया, ठीक है। पॉलिटिकल मैप लेना है आपको इंडिया का, और उस पॉलिटिकल मैप में आपको क्या करना है, स्टेट्स को लोकेट करना है जो स्टेट्स में बताता हूं। कोई ज़रूरत नहीं है कि बिल्कुल डीपली आपको करना है, खासकर स्टेट का कैपिटल भी अगर आप कर पाते हो, स्टेट का आप कैपिटल भी कर पा रहे हो तो भी बहुत है। सबसे पहली चीज़ आपको ये करनी है <laughs> कि हर स्टेट का आपको कैपिटल पता होना चाहिए। मीन्स जैसे अगर इंडिया में 28 स्टेट्स हैं और 8 यूटीज हैं। देखो भारत में जो राज्य थे आज़ादी के समय पे <coughs> वो बनाए गए थे 14, है ना। जब 1956 में भारत में स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन होता है, जब भारत में पहली बार स्टेट्स को बांटा जाता है, आज़ादी के बाद 1956 से शुरुआत हुई बांटने की, तो भाषा के आधार पर स्टेट्स को बांटना शुरू किया। पहले आंध्र प्रदेश बना, उसके बाद केरला बनाया गया। तो भाषा के आधार पर जो स्टेट्स को बांटने का तरीका था वो काफ़ी बाद में आया आज़ादी के। उसके बाद 14 स्टेट्स थे, उसके बाद बढ़ते चले गए स्टेट्स। जब भारत आज़ाद हुआ तो स्टेट्स को ग्रुप में रखा, ग्रुप ए के, group B, group C, group D के स्टेट्स, है ना। तो ये भारत के स्टेट्स की बनने की जो कहानी है ये time to time states add होते चले गए। तो मैं आपको बताता जाऊंगा कि भाई फलां स्टेट आज़ादी से पहले का है या आज़ादी के बाद का है, ठीक है। कल का जो स्कॉलरशिप टेस्ट हुआ था मैं आपको बता दूं, उसको हम ज़रूर सॉल्व करेंगे, उस चीज़ का आप टेंशन मत लीजिए, सारे जितने सेट्स हैं उनको सॉल्व करेंगे।
और स्टेट्स का कैपिटल पहली चीज, भले ही आप सैनिक स्कूल, मिलिट्री स्कूल किसी भी चीज की तैयारी कर रहे हो, स्टेट्स का कैपिटल पहली चीज है। देखो गवर्नर या फिर जो सीएम है वो बदलते रहते हैं, खासकर जो सीएम है वो ज़्यादा अच्छी तरीके से आपको याद करना है, क्योंकि गवर्नर जो हैं वो तो बदलते रहते हैं या इतना इंपॉर्टेंट होते नहीं है। होते हैं तो उन स्टेट्स के होते हैं जो इंपॉर्टेंट स्टेट्स हैं, लाइक यूपी, लाइक हरियाणा, है ना, इनके इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। <laughs> चलिए मैं शुरुआत करूंगा और आ, शुरुआत है आंध्र प्रदेश से। ठीक है, आंध्र प्रदेश भारत का पहला ऐसा स्टेट था जो लैंग्वेज के आधार पे बनाया गया। ठीक है, लैंग्वेज के आधार पे बनाया जाने वाला पहला स्टेट था 1953 में भी भाषा के आधार पे। आंध्र प्रदेश में कौन रहते हैं जो तेलुगु बोलते थे, तो जितने भी तेलुगु बोलने वाले थे उन सब के लिए एक अलग स्टेट बनाया गया आंध्र प्रदेश। आपको पता है पहले जब भारत आजाद हुआ था तो स्टेट का नाम हैदराबाद था। आपने सुना होगा हैदराबाद भारत के साथ नहीं जाना चाहता था, फिर हैदराबाद में भाई ऑपरेशन पोलो चलाया गया और वहां के निजाम से हैदराबाद को छीना गया। तो पहले हैदराबाद था, लेकिन जो तेलुगु बोलने वाले स्टेट जिले थे उनको 1953 में एक करके आंध्र प्रदेश नाम का आ, बना दिया हमने राज्य। लेकिन आंध्र प्रदेश के साथ एक दिक्कत हुई। आंध्र प्रदेश के साथ क्या दिक्कत हुई कि आंध्र प्रदेश 2014 में फिर से टूट गया और तेलंगाना अलग हो गया। अब जो राजधानी थी हैदराबाद वो किस में चली गई आपके, क्योंकि नॉर्थ आंध्र प्रदेश जो था वो तेलंगाना बना। तो 2014 के बाद फिर कैपिटल बनानी पड़ी अलग से, और वो कैपिटल क्या है, अमरावती है। कैपिटल क्या है, अमरावती। तो आपको कैपिटल याद रखना है। जगन मोहन रेड्डी चीफ मिनिस्टर है। भले आप गवर्नर याद करो ना करो, लेकिन आपको चीफ मिनिस्टर याद करने की बहुत जरूरत है। ठीक है, स्कॉलरशिप टेस्ट का रिजल्ट 10 फरवरी तक हम डिक्लेयर कर देंगे आपके लिए, थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा, 10 फरवरी तक का वेट, ठीक है ना। 10 फरवरी से हम आपके स्कॉलरशिप टेस्ट को कर देंगे। चलिए आंध्र प्रदेश के बारे में आपको इतना ही याद रखना है कि Andhra Pradesh was the first state जो किससे बना, on the basis of language. क्योंकि जब भारत आजाद हुआ तो लैंग्वेज के हिसाब से स्टेट नहीं बनाई, लेकिन आंध्र प्रदेश पहला ऐसा था जो लैंग्वेज के आधार पे बनाया गया था। तो बहुत अच्छे से आपको ये चीज याद करनी है। अगला है अरुणाचल प्रदेश। देखो अरुणाचल प्रदेश सेवन सिस्टर्स के अंदर आता है, और सेवन सिस्टर्स जो हैं ये आपके वो राज्य हैं जो भारत के नॉर्थ ईस्ट में पड़ते हैं।
भारत का नॉर्थ ईस्ट वो हिस्सा है जो हिस्सा आपके बांग्लादेश से, ठीक है, ऐसे बांग्लादेश है, बांग्लादेश से इधर का जो हिस्सा पड़ता है वो पूरा हिस्सा क्या है, भारत का नॉर्थ ईस्ट है, है ना। यहाँ पे आपका आसाम है, यहाँ पे आपका अरुणाचल प्रदेश है, ठीक है, और यहाँ पे आपका तीन तरफ से घिरा हुआ त्रिपुरा है, फिर मणिपुर है, नागालैंड, मिजोरम, ये सारे स्टेट्स आपके क्या कहलाते हैं, सेवन सिस्टर्स, ठीक है। तो कैपिटल है <coughs> ईटानगर। कैपिटल क्या है, ईटानगर है। बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि पूछा जाता है। अरुणाचल प्रदेश काफी फेमस है, क्यों? क्योंकि यहाँ पे एशिया की सबसे बड़ी मोनेस्ट्री है। तवांग सबसे फेमस है बुद्धिस्ट मोनेस्ट्री। तो एशिया की सबसे बड़ी जो मोनेस्ट्री है, बुद्धिस्ट मोनेस्ट्री, जहां पे बुद्ध लोग रहते हैं, वो तवांग के अंदर है, ठीक है। और तवांग जो है अरुणाचल प्रदेश का सबसे बड़ा जिला भी है। और ब्रह्मपुत्र रिवर जो इंडिया में एंटर करती है दिहांग के नाम से, वो साढ़े आठ के बाद, ठीक है, वो आपका अरुणाचल प्रदेश से एंटर करती है। तो अरुणाचल प्रदेश के बारे में, पेमा खांडू अरुणाचल प्रदेश के सीएम हैं, ठीक है। पेमा खांडू जो हैं वो अरुणाचल प्रदेश के, इनके पिता भी सीएम हुआ करते थे, ये भी सीएम है, ठीक है, ओके। चलो, तो ईटानगर आपको याद रखना है। और देखो, जो आपका सैनिक स्कूल, यूपी सैनिक स्कूल का रिजल्ट आया, तो उनको बहुत बहुत बधाई है जिन बच्चों का हुआ है, जिन बच्चों का इंटरव्यू है, तो बहुत बहुत बधाई उनको। और हम कोशिश करेंगे इंटरव्यू की तैयारी का, हम आपको बता देंगे पाँच तारीख को। बेटा बंगाल को हम सेवन सिस्टर्स में नहीं रखेंगे, अगर आप रख रहे हो तो, ना हम आंध्रा को रखेंगे, आंध्रा साउथ इंडिया में पड़ता है, ठीक है। उसके बाद अगला है असम। देखिए असम का कैपिटल दिसपुर है, लेकिन असम का सबसे फेमस शहर है गुवाहाटी। असम जो था ये बहुत पुराना है, नया नहीं है असम, असम पुराना है। जब 1905 में बंगाल का पार्टीशन हुआ था तो असम जो था वो ईस्ट बंगाल का हिस्सा था, और वही असम है जिसे मुगल कभी जीत भी नहीं पाए थे। <coughs> नॉर्थ ईस्ट के स्टेट में असम सबसे बड़ा स्टेट है। असम में ब्रह्मपुत्र रिवर है, जो ब्रह्मपुत्र के नाम से केवल ये असम में ही जानी जाती है। गुवाहाटी फेमस शहर है, गुवाहाटी में कामाख्या देवी का मंदिर है, ठीक है, कामाख्या देवी का मंदिर है। गुवाहाटी में फेमस एयरपोर्ट है जिसका नाम है गोपीनाथ बारदोलोई, ठीक है, गोपीनाथ बारदोलोई जो एयरपोर्ट है वो कहाँ पे है, वो आपका गुवाहाटी के अंदर है। दिसपुर कैपिटल है, याद रखना है आपको। सैनिक स्कूल गोलपाड़ा असम में पड़ता है, जगदीश मुखी यहाँ के गवर्नर हैं। और हेमंत बिश्व शर्मा, हेमंत बिश्व शर्मा असम के क्या है, चीफ मिनिस्टर हैं, तो ये ऑब्वियसली आपको याद रखना है, ठीक है, ओके। अच्छे से करना। देखो कैपिटल्स आपको लगेंगी चलो इतनी आसान है, लेकिन जिस दिन आप नहीं कर पाओगे ना एग्जाम में, उस दिन आपको पता चलेगा कि यार इतना आसान था।
ठीक है, चलिए उसके बाद अगला है बिहार। देखो बिहार का इतिहास बहुत बहुत पुराना रहा है। जब भी हम याद करते हैं मगध साम्राज्य का, तो मगध साम्राज्य जो भारत के इतिहास का था वो कहां से? बिहार का ही था। बिहार का जो कैपिटल पटना पहले पाटलिपुत्र के नाम से जाना जाता था, है ना। और पाटलिपुत्र वही जहां पे भाई राजा अशोक ने राज किया, चंद्रगुप्त मौर्य ने किया, चंद्रगुप्त सेकंड ने राज किया। मीन्स वो महान राजा जिन्होंने आज के भारत की नींव रखी थी वो मगध के राजा थे। और मगध एक बहुत बड़ा एम्पायर था जिसका कैपिटल पाटलिपुत्र था। पटना में एक और चीज है, गुरु गोविंद सिंह का जन्म हुआ था, तो एक बहुत ऐतिहासिक जगह हो जाती है पटना। सिख के आखिरी गुरु, सिखों के दसवें गुरु गोविंद सिंह का जन्म जो है वो पटना साहिब में हुआ। सैनिक स्कूल का रिजल्ट आएगा आपका <coughs> बारह से पंद्रह जनवरी फरवरी तक, सॉरी, है ना। तो पाटलिपुत्र कहीं ना कहीं ऐतिहासिक रहा। अब बिहार के बारे में दो तीन चीजें याद रखनी है। बिहार का जो पॉपुलेशन है ना, डेंसिटी, वो सबसे ज्यादा है। अगर अरुणाचल का सबसे कम है, मींस बिहार में सबसे ज्यादा एक किलोमीटर पे इंसान रहते हैं। लगभग लगभग 1170 लोग रहते हैं हर स्क्वायर किलोमीटर पे। इसका मतलब यहाँ पे बहुत भीड़ है, है ना। बिहार में बहुत भीड़ है, छोटा है एरिया के हिसाब से, लेकिन लोग बहुत रहते हैं, ठीक है जी। बिहार का लिटरेसी रेट सबसे कम है। अगर शिक्षा की बात करें सबसे कम लिटरेसी रेट, rimc में ये क्वेश्चन आए थे लिटरेसी रेट पे, तो सबसे कम लिटरेसी रेट है। आरएमएस का रिजल्ट इसी महीने के अंदर, मींस इसी वीक के अंदर आ जाएगा। फग्गू चौहान यहाँ के गवर्नर हैं और नीतीश कुमार यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं, जो लगातार 2005 से यहाँ के चीफ मिनिस्टर बने हुए हैं। थोड़ा बहुत टाइम के लिए एक बार हटे थे, उसके बाद नहीं हटे, ठीक है। उसके बाद अगला है छत्तीसगढ़। देखो छत्तीसगढ़ को रायपुर या अटल नगर के नाम से जाना जाता है। अगर मैं छत्तीसगढ़ की बात करूं तो छत्तीसगढ़ 2000 में बना था। 2000 से पहले ये मध्य प्रदेश का हिस्सा था। छत्तीसगढ़ बहुत फेमस है किसके लिए? दो चीजों के लिए। एक सौ छत्तीसगढ़ में नक्सली रहते हैं, जो नक्सली उग्रवादी हैं वो रहते हैं नक्सलाइट। दूसरा अपने आयरन के लिए या मिनरल्स के लिए, ठीक है। छत्तीसगढ़ में छोटा नागपुर प्लेचू है जहां पे बहुत सारे मिनरल्स होते हैं, तो फेमस है मिनरल्स के लिए छत्तीसगढ़। लेकिन आजकल पिछले पचास साल से ये नक्सलवाद के लिए फेमस है। कभी मैं आपको बताऊंगा जरूर। बिल्कुल नालंदा जो यूनिवर्सिटी है वो बिहार के अंदर है। तो इतिहास ज़्यादा बताने का तो मेरे पास मौका है नहीं, लेकिन बेसिक बेसिक चीज़ें एक स्टेट के बारे में मैं आपको बताता हुआ चलूंगा, ठीक है। एक और चीज मैं आपको बिहार के बारे में बता दूं, मैंने नहीं बताई हो तो, बिहार जो था वो 1912 में बंगाल से अलग हुआ था 24 मार्च को। तो 24 मार्च को बिहार डे मनाया जाता है। जब पार्टीशन ऑफ बंगाल भंग हुआ था, खत्म हुआ था 1911-12 में, तो बिहार को अलग कर दिया गया था बंगाल से, तो तभी से बिहार नाम आया, ठीक है ना। पहले बंगाल का पार्ट था। उसके बाद गोवा।
गोवा जो है ये पोर्तुगीज के हाथ में हुआ करता था। आप सबको पता होगा पोर्तुगीज ने 1961 तक पुर्तगालियों ने गोवा पे राज किया। 61 में गोवा आजाद हो गया तो गोवा को एक यूनियन टेरिटरी बना दिया गया। क्या बना दिया? एक यूनियन टेरिटरी। और 1987 में गोवा को क्या बना दिया? एक स्टेट बना दिया। ये भारत का सबसे छोटा स्टेट है अगर मैं बात करूं एरिया की, स्मॉलेस्ट स्टेट इन इंडिया। ठीक है, भारत का सबसे छोटा स्टेट है और भारत का सबसे आखिर में आजाद होने वाला जगह भी है ये। <laughs> ठीक है, पोर्तुगीज से इसको आजाद कराया, स्मॉलेस्ट स्टेट है, कैपिटल है इसका पणजी। ठीक है, पणजी के पास एक नदी है मांडवी नदी। पणजी में कौन सी नदी है? मांडवी रिवर है। बहुत छोटा है गोवा। श्रीधरन यहाँ के गवर्नर हैं और प्रमोद सावंत जो हैं यहाँ के चीफ मिनिस्टर। देखो गवर्नर से आपको ज्यादा मतलब नहीं है, लेकिन चीफ मिनिस्टर से आप मतलब रखोगे। ओके, उसके बाद आगे गुजरात की बात करते हैं। गुजरात पहले बॉम्बे का हिस्सा हुआ करता था। आपको पता पहले राज्य था, आजादी के बाद बॉम्बे। बॉम्बे में से दो पार्ट बट गए, एक पार्ट गुजरात और एक पार्ट महाराष्ट्र। अब ये वो दौर था जब भारत में भाषा के आधार पे चीजें हो रही थी। भाई जो मराठी बोलेंगे वो महाराष्ट्र के हो गए, जो गुजराती बोलेंगे वो उनके लिए गुजरात बना दिया। लेकिन 1960 से पहले ये क्या था? बॉम्बे था। 1960 से पहले पूरे राज्य का नाम क्या था? बॉम्बे था। ठीक है, <laughs> ओके। आरएमएस में बेटा केवल ये बताया जाता है कि आप क्वालिफाई हो या नहीं हो, कि आप क्वालिफाई हो या नहीं हो। आचार्य देवव्रत यहाँ के गवर्नर हैं और भूपेंद्र पटेल जो हैं यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं। भूपेंद्र पटेल जो हैं वो क्या हैं? गुजरात के चीफ मिनिस्टर हैं। नरेंद्र मोदी गुजरात से ही आते हैं। और गुजरात की अगर मैं बात करूं तो गुजरात फेमस रहा है गांधी जी के लिए, क्योंकि गांधी जी का जो साबरमती आश्रम है, साबरमती जो आश्रम है वो आपके साबरमती नदी के किनारे गुजरात के ही अंदर है। उसके अलावा <clears throat> एक बहुत पुराना शहर सूरत था। सूरत की मार्केट, भाई सूरत का शहर बहुत फेमस था पुराने समय में। आज भी हीरे के लिए, डायमंड के लिए सूरत, सूरत को जाना जाता है। स्टैचू ऑफ यूनिटी जो है वो भी यहीं पे है गुजरात में, जो आपकी किसकी है? सरदार वल्लभ भाई पटेल की मूर्ति है, जो Sardar Vallabh Bhai Patel iron man of India कहे जाते हैं और जो गुजरात से ही संबंध रखते हैं। ठीक है, ओके, चलो आगे बढ़ते हैं। आगे हरियाणा, हरियाणा का कैपिटल चंडीगढ़। देखो अब हरियाणा का इतिहास भी मैं आपको बता दूं, हरियाणा पंजाब का हिस्सा हुआ करता था।
हुआ यूं कि 1 नवंबर 1966 को हरियाणा पंजाब से अलग हो जाता है। और हरियाणा जब पंजाब से अलग हुआ, क्योंकि पंजाब का कैपिटल चंडीगढ़ था, तो हरियाणा का कैपिटल भी भाई चंडीगढ़ के ऊपर विवाद था, हरियाणा का कैपिटल भी चंडीगढ़ रहा और चंडीगढ़ को एक यूनियन टेरिटरी भी बना दिया गया ताकि कल को भैया कोई विवाद ना रहे। तो चंडीगढ़ जो था वो हरियाणा का भी कैपिटल है, वो पंजाब का भी कैपिटल है। ठीक है, ये चीज आपको याद रखनी है। हरियाणा 1966 के बाद ही एक स्टेट बना है, उससे पहले वो स्टेट नहीं था, वो पंजाब का पार्ट हुआ करता था। हरियाणा भाई 22 जिले हैं हरियाणा के बारे में आपको पता है, अपने स्पोर्ट्स पर्सन्स के लिए हरियाणा बड़ा फेमस है। ठीक है, ओके भाई। साइंस और एसएसटी के एनसीईआरटी नाइन्थ के लिए अगर आप पढ़ रहे हो तो एट्थ क्लास की पढ़िए। उसके बाद बंडारू दत्तात्रेय जो हैं यहाँ के गवर्नर हैं और मनोहर लाल जो हैं वो चीफ मिनिस्टर हैं। तो कैपिटल, गवर्नर, चीफ मिनिस्टर आपको पता चल गया कब बना था, किस स्टेट से अलग होके बना, क्योंकि पंजाबी जो बोलने वाले थे उनके लिए पंजाब बन गया और जो हिंदी बोलने वाले थे उनके लिए हरियाणा बन गया। ठीक है, चलिए उसके बाद अगला है हिमाचल प्रदेश। देखो हिमाचल प्रदेश भी पहले पंजाब का पार्ट था कुछ, ठीक है, कुछ हिमाचल प्रदेश जो था वो पंजाब का पार्ट था आपका 1966 से पहले। 1966 के बाद क्या हुआ है, ये यूटी बन गया और 1971 में क्या बन गया, स्टेट बन जाता है। तो 1971 में जब ये हिमाचल प्रदेश स्टेट बना तो उसके बाद आज तक स्टेट है। शिमला को शिमला को कैपिटल बनाया गया, ठीक है, <coughs> शिमला को कैपिटल बनाया गया। शिमला पहले पेप्सू एक पंजाब का एरिया था, उसका पार्ट हुआ करता था। कांगड़ा और धर्मशाला है वो पंजाब का पार्ट हुआ। इतना आपको नहीं करना है, आपको सिंपली ये करना है, ठीक है। राजेंद्र आर्लेकर यहाँ के गवर्नर हैं। सुखविंदर सुक्खा जो बने हैं यहाँ के नए क्या बने हैं, सुखविंदर सुक्खा यहाँ के नए चीफ मिनिस्टर बने हैं। अब हिमाचल प्रदेश में भाई मनाली है फेमस, रोहतांग पास है हिमाचल प्रदेश में, आपका शिपकीला दर्रा है हिमाचल प्रदेश में। आपकी अगर हम फेमस बात करें तो <coughs> एक बहुत फेमस भाई रोहतांग पास हो गया। दो नदियां निकलती हैं, तीन नदियां हैं ऑब्वियसली, तीन नदियां निकलती हैं जिनमें से भैया आपका चिनाब भी हिमाचल से निकलती है, रावी और ब्यास भी हिमाचल से निकलती हैं, ठीक है, रोहतांग पास से। तो तीन नदियां हैं, शिपकीला दर्रा है, रोहतांग पास है, अटल टनल है, तो ये सारी चीजें हिमाचल प्रदेश के अंदर है। उसके बाद झारखंड, देखो झारखंड भी जो बना वो बाद में फॉर्म हुआ है। 15 नवंबर को 2000 में झारखंड बना है। और झारखंड जो है ये धरती है बिरसा मुंडा की, है ना, बिरसा मुंडा के जन्मदिन पे ही झारखंड को नया स्टेट बनाया गया और इसको बिहार से अलग किया गया था। पहले झारखंड बिहार का हिस्सा था, तो रांची क्या है, कैपिटल है, और रांची एकमात्र ऐसा कैपिटल है जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पे पड़ती है। वैसे भोपाल बहुत पास में है, लेकिन रांची से होके गुजरता है tropic of Cancer. Ramesh Vyas governor हैं और हेमंत सोरेन जो हैं वो चीफ मिनिस्टर हैं। ठीक है, हेमंत सोरेन जो हैं वो क्या हैं? चीफ मिनिस्टर हैं झारखंड के। झारखंड का जो इतिहास रहा, भारत के आदिवासी जो लोग थे उनसे झारखंड का इतिहास रहा है। यहाँ पे संथाल, मुंडा फेमस ट्राइब्स भी रहती हैं। और झारखंड में एक फेमस जगह है जिसका नाम है टाटा नगर। टाटा नगर यानी जमशेदपुर। जमशेदपुर में भारत में क्या लगाया गया था? सबसे पहला स्टील का प्लांट लगाया गया था, जो जमशेदजी टाटा ने लगाया था 1907 में, जिसे Tata iron and steel company बोला जाता है। Tata iron and steel company 1907 में लगी, तो इसके लिए फेमस है झारखंड। इसके अलावा झारखंड में आयरन, झारखंड में यूरेनियम, इन चीजों के लिए भी फेमस है। कोल कैपिटल ऑफ इंडिया जो है वो कौन सा है? धनबाद है, तो कोयला भी सबसे ज्यादा यहीं होता है। ठीक है ना। तो ये सारी चीजें आपको कहां मिलेंगी? झारखंड के अंदर। तो जो फेमस चीजें हैं केवल वही हमको करनी है, उसके अलावा आ, नहीं ज्यादा करना है। ठीक है। उसके अलावा कांगड़ा का फेमस मंदिर भी है, ज्वाला देवी मंदिर। अगर आ, मैं हिमाचल प्रदेश की बात करूं तो कुछ टूरिस्ट डेस्टिनेशन, क्योंकि वो आपसे पूछे जाते हैं, वो किस स्टेट में हैं, किस जगह पे हैं, ये हमेशा पूछे जाते हैं। कुछ मंदिर पूछे जाते हैं आपसे। उसके अलावा भाई कैपिटल पूछी जा सकती है और उससे जुड़ा हुआ छोटा सा इतिहास आपसे पूछा जा सकता है। उसके बाद कर्नाटका की बात करूं, अगर मैं कर्नाटका की आपसे बात करता हूं तो कर्नाटका जो था पहले मैसूर राज्य हुआ करता था। कर्नाटका का नाम क्या था पहले? मैसूर राज्य था। आजादी के बाद इसका नाम कर्नाटका पड़ा है। क्यों? क्योंकि यह भी भाषा के आधार पर बनाया गया राज्य था। साउथ इंडिया में अगर आप राज्यों को देखोगे तो उन्होंने देखोगे कि यहाँ पे एक पर्टिकुलर लैंग्वेज बोली जाती है। अगर आप केरला की बात करोगे तो मलयालम लोगों के लिए केरला बनाया गया, तमिलनाडु तमिल लोगों के लिए बनाया गया, कर्नाटका कन्नड़ लोगों के लिए, महाराष्ट्र मराठियों के लिए, है ना। तो ये 1953 के बाद स्टेट्स को रीऑर्गेनाइज किया गया, किसके नाम पे? भाषा के नाम पे। तो अगर आपसे कभी पूछे कि भारत में स्टेट्स जो बने वो किस आधार पे बने हैं, तो आप आसानी से बता दोगे सर कि भारत में स्टेट्स बनने का कारण भारत के स्टेट्स की अलग-अलग लैंग्वेज रही है। ठीक है। बेंगलुरु क्या है? कैपिटल है। अगर मैं बेंगलुरु की बात करूं तो बेंगलुरु ज्यादा फेमस शहर है, क्योंकि ये साइंस सिटी है, इसरो सिटी है, ठीक है, यहाँ इसरो का हेडक्वार्टर है, ये गार्डन सिटी ऑफ इंडिया है, ठीक है, और सबसे फेमस इसे सिलिकॉन वैली ऑफ इंडिया बोला जाता है, क्योंकि यहाँ पे IT companies बहुत हैं। सिलिकॉन वैली ऑफ इंडिया, क्योंकि सिलिकॉन वैली अमेरिका का है, ठीक है, कैलिफोर्निया में। तो भारत का सिलिकॉन वैली कौन सा है? बेंगलुरु है। साइंस सिटी, इलेक्ट्रॉनिक सिटी है, इसरो सिटी है, गार्डन सिटी है, ठीक है, आपका बेंगलुरु। थावरचंद गहलोत यहाँ के गवर्नर हैं और एस बोम्मई जो हैं वो यहाँ के क्या हैं, वो <coughs> चीफ मिनिस्टर हैं, ठीक है। तो आपको इतना याद रखना है, इसका ओल्ड नेम मैसूर हुआ करता था, बाद में इसका नाम कर्नाटका पड़ गया। वही मैसूर जहां टीपू सुल्तान राजा हुआ करता था, फेमस है थोड़ा, ठीक है, ओके। आरएमएस का रिजल्ट इस वीक में आ जाएगा। rimc की स्ट्रेटेजी भाई मैं बता चुका हूं जब मैंने rimc का आपको बताया था इंफॉर्मेशन, ठीक है। उसके बाद अगला है केरला। देखो केरला भी 1 नवंबर को बना, 1956 में बना। और मैं आपको बता देना चाहता हूं कि केरला का पहला नाम ट्रावनकोर था, ठीक है। ट्रावनकोर जो है यहां से भाई मलयालम बोलने वाले एक राज्य बना कि कुछ तमिलनाडु के राज्य जिले ले लिए, कुछ कर्नाटका के जिले ले लिए और पूरे को मिला करके क्या बना है केरला। तिरुवनंतपुरम इसका कैपिटल है। अगर मैं केरला की बात करूं तो केरला क्या है, सबसे ज्यादा पढ़ा लिखा है, हाईएस्ट लिटरेसी रेट है केरला के अंदर, हाईएस्ट लिटरेसी रेट है केरला के अंदर, सबसे ज्यादा पढ़ा लिखा है। 93% केरला वाले पढ़े लिखे हैं, 93% केरला वाले जो हैं <coughs> वो पढ़े लिखे हैं, ठीक है। उसके अलावा भाई केरला में देखें तो आ, कोची फेमस था जहाँ पे सबसे पहले मीन्स सॉरी कालीकट फेमस था जहाँ पे सबसे पहले कौन आया, पोर्तुगीज आए। कोची एक फेमस शहर रहा, एक फेमस पोर्ट रहा है कोची, कोचीन पुराना जिसका नाम था। और सबसे फेमस जो मसाले हैं, भारत का जो स्पाइस गार्डन है, ठीक है, भारत का जो स्पाइस गार्डन है वो केरला है। भारत का जो गॉड्स ऑन कंट्री की भगवान का अपना देश, वो केरला है, ठीक है। ओनम के लिए फेमस केरला है, ओनम एक त्योहार होता है। कथकली के लिए केरला है, मोहिनीअट्टम के लिए केरला है। तो कुछ ना कुछ ना कुछ आपको केरला के बारे में बहुत जरूरी चीजें याद रखनी पड़ेंगी। rimc का अप्रैल से पहले रिजल्ट आएगा नहीं, अप्रैल से रिजल्ट आएगा, अप्रैल, ठीक है। गवर्नर आरिफ मोहम्मद खान हैं और चीफ मिनिस्टर हैं पिनरई विजयन। <laughs> चीफ मिनिस्टर कौन है? पिनरई विजयन चीफ मिनिस्टर है। तो आपको ये चीजें बिल्कुल अच्छे से याद रखनी पड़ेंगी। हाईएस्ट लिटरेसी रेट है, 1 नवंबर को बना था, इतना याद करने की जरूरत नहीं। ओनम फेस्टिवल मनाया जाता है, कथकली डांस है यहाँ का, इसके अलावा आपका फेमस ओटनथुलाल यहाँ का डांस है, इसके अलावा मोहिनीअट्टम क्लासिकल डांस है यहाँ का, ठीक है। पहले ट्रावनकोर के नाम से इसे जाना जाता था। स्पाइस गार्डन है भारत का, गॉड्स ऑन कंट्री है, साइलेंट वैली यहाँ पे पड़ती है, तो कई चीजें हैं। कार्डमम हिल्स जो भारत के साउथ में सबसे, कार्डमम के लिए भी ये फेमस है। उसके अलावा अनाईमुडी जो साउथ इंडिया की है, ठीक है, तो अनाईमुडी जो है वो भी साउथ इंडिया की सबसे बड़ी चोटी यहीं पे है। तो सारी चीजें अगर आपको एक स्टेट के बारे में नॉर्मली चीजें पता हैं तो आप कहीं भी मार नहीं खाओगे।
ठीक है ना। उसके बाद अगला है मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश का कैपिटल है भोपाल। अगर हम पुराने इतिहास की बात करें तो इसको जाना जाता था मध्य प्रांत के नाम से, ठीक है, सेंट्रल प्रोविंस के नाम से इसको जाना जाता था। जब भारत आजाद नहीं हुआ था तो ये सेंट्रल प्रोविंस था, आजाद होने पे भी इसका नाम सेंट्रल प्रोविंस ही रहा, लेकिन बाद में इसका नाम बढ़ गया मध्य प्रदेश, ठीक है। भोपाल यहाँ का कैपिटल है और छत्तीसगढ़ जो था वो पहले मध्य प्रदेश का हिस्सा हुआ करता था और ये भारत का सबसे बड़ा राज्य था जब इसके साथ छत्तीसगढ़ था, ठीक है। लेकिन बाद में छत्तीसगढ़ अलग हो गया तो राजस्थान सबसे बड़ा हो जाता है। उसके बाद <coughs> शिवराज सिंह चौहान भी क्या हैं, यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं। अब अगर मैं मध्य प्रदेश की बात करूं तो मध्य प्रदेश में क्या-क्या फेमस चीजें हैं? भीमबेटका है, ठीक है। भीमबेटका की क्या है, गुफाएं हैं, भीमबेटका की केव्स हैं जो पुराने टाइम की केव्स हैं, ठीक है। यहाँ पे भाई सबसे फेमस चीज सांची का स्तूप है, ठीक है, खजुराहो का टेम्पल है, ठीक है ना, खजुराहो का टेम्पल है। इसके अलावा और भी बहुत सारी चीजें यहाँ पे, उज्जैन का टेम्पल है जो महाकाल टेम्पल है, इंदौर एक फेमस शहर है यहाँ पे। तो कई चीजें हैं जो भाई फेमस हैं। एक और फेमस जगह है पन्ना। पन्ना की अगर मैं बात करूं तो पन्ना भारत का सबसे ज्यादा डायमंड वाला क्या है, जगह है। उसके अलावा सबसे ज्यादा फॉरेस्ट कहाँ है, वो भी मध्य प्रदेश के अंदर है। मैक्सिमम फॉरेस्ट कहाँ है, मध्य प्रदेश के अंदर, ठीक है। मैक्सिमम फॉरेस्ट कहाँ है, मध्य प्रदेश के अंदर। तो ये सारी चीजें आपको क्या करनी है, <coughs> सॉरी, ठीक है, ये चार सारी चीजें आपको क्या करनी है भाई, याद करनी पड़ेंगी। मतलब याद करने का, समझने का मतलब है, मैं ये नहीं कह रहा कि याद करो, एक बार समझ जाओगे तो धीरे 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 सब आपके समझ आ जाएगा, ठीक है। चलो उसके बाद भोपाल में स्मॉलेस्ट मॉस्क नहीं, सबसे बड़ी मॉस्क है, ठीक है। उसके बाद गवर्नर है मंगू भाई पटेल, रह गया था गवर्नर, सॉरी उसके लिए, कोई बात नहीं। गवर्नर है मंगू भाई पटेल, लिख सकते हो। बाकी और चीजें यहाँ पे टेम्पल्स बहुत फेमस हैं, यहाँ पे हिस्टोरिकल चीजें बहुत फेमस हैं, ठीक है। सर मैंने स्कॉलरशिप का फॉर्म भरा था, मेरे पास लखनऊ जाने के लिए पैसे नहीं थे, बेटा क्या बताऊं इस चीज़ का, तो इस चीज़ का तो कोई भी सॉल्यूशन नहीं हो पाएगा, आप पहुंचोगे नहीं तो। महाराष्ट्र का मुंबई है, ठीक है। अब मैं महाराष्ट्र की बता रहा था, 1960 से पहले ये बॉम्बे हुआ करता था, ठीक है। मराठी लोगों के लिए अलग से एक स्टेट बना दिया, गुजरातियों के लिए अलग से बना दिया, तो महाराष्ट्र अलग हो गया। महाराष्ट्र भारत का दूसरा सबसे बड़ा स्टेट हो जाएगा अगर हम लोकसभा की सीटों की बात करें, अगर हम पॉपुलेशन की बात करें, ठीक है। उसके अलावा अगर महाराष्ट्र के इतिहास की बात करें तो महाराष्ट्र में क्या है, एलिफेंटा, ठीक है, एलोरा और अजंता की गुफाएं हैं, ठीक है जी, ये बड़ी फेमस हैं, एलिफेंटा, एलोरा और अजंता की गुफाएं। इसके अलावा क्या क्या फेमस है, इसके अलावा भाई कुछ मराठी जो, मराठा जो थे उनके भी वही फेमस प्लेस हैं, लाइक पूना है, है ना। तो महाराष्ट्र भी काफी फेमस रहा है। महाराष्ट्र वेस्टर्न घाट वहां से होके गुजरता है, उसके लिए भी फेमस है। मुंबई जो है वो फाइनेंशियल कैपिटल ऑफ इंडिया है। मुंबई क्या है, भारत की फाइनेंशियल कैपिटल है, ठीक है। भारत का भाई बॉलीवुड यहीं से ऑपरेट होता है, जो हिंदी फिल्म इंडस्ट्री है। मध्य प्रदेश के गवर्नर हैं मंगू भाई पटेल, मंगू भाई पटेल, ठीक है। तो याद रखना भगत सिंह कोश्यारी रहे हैं यहाँ के गवर्नर अभी, और एकनाथ शिंदे लास्ट ईयर आपको पता है चीफ मिनिस्टर बने थे, बड़ा आ, हंगामा हो गया था, पार्टी छोड़ के आ गए थे ये, ठीक है। स्कॉलरशिप एग्जाम का रिजल्ट आएगा 10 फरवरी तक। उसके बाद अगला है मणिपुर। देखो अब फिर से वही नॉर्थ ईस्ट वाले स्टेट, नॉर्थ ईस्ट वाले जो स्टेट हैं, जो सेवन सिस्टर्स हैं, उनमें से एक मणिपुर है, सैनिक स्कूल है इम्फाल में, ठीक है जी। ला गणेशन यहाँ के गवर्नर हैं। उसके अलावा चीफ मिनिस्टर हैं Biren Singh, N Biren Singh chief minister हैं यहाँ के। मणिपुर का भी अगर मैं इतिहास देखूं तो वही 1960 के बाद भाई मणिपुर, त्रिपुरा या फिर आपका मेघालय, मिजोरम, ये सब 1960 और 1970 के दशक में बनाए गए थे भारत के राज्य। और इन राज्यों में हमेशा से एक झगड़ा रहा है, अभी तक झगड़ा है, आपको पता है असम और मेघालय के बीच झगड़ा था। तो भारत के राज्यों में नॉर्थ ईस्ट में हमेशा से छोटा मोटा उनके बीच में झगड़ा रहा है, ठीक है। तो आपको केवल जनरली इतना याद रखना, क्योंकि नॉर्थ ईस्ट की हिस्ट्री हम ज़्यादा याद करने की कोशिश नहीं करते, क्योंकि नॉर्थ ईस्ट हमेशा से भारत से कटा हुआ राज्य ही, कटा हुआ इलाका ही रहा है, ठीक है। चलो उसके बाद सर अगला सैनिक स्कूल का एग्जाम हमारा है, मुझे आगरा मिला।
भाई मैंने बता रखा कितना डेट ऑफ बर्थ क्या है, सैनिक स्कूल के ऊपर एक वीडियो बना रखी है। एक और मेघालय, देखो मेघालय का नाम सुनते ही दो तीन चीजें आती हैं, गारो, खासी और जैंतिया। गारो, खासी, जैंतिया ट्राइब भी हैं और इन ट्राइब्स के नाम पे हमने क्या रखा है, इन ट्राइब्स के नाम पे हमने वहां पे हिल्स का नाम रख रखा है। ये हिल्स भी हैं, Garo hills, Khasi hills, Jaintia hills. Khasi hills पे एक जगह है मौसिन राम। मौसिन राम जो है, ठीक है, मौसिन राम जो जगह है <coughs> वो बड़ी फेमस है। क्यों फेमस है? क्योंकि यहां पे सबसे ज्यादा बारिश होती है, वेटेस्ट प्लेस है दुनिया का। अभी rimc में पिछली बार ये आया था, वेटेस्ट प्लेस है वर्ल्ड का, सबसे ज्यादा बारिश होती है मौसिन राम में। शिलोंग कैपिटल है, ठीक है, शिलोंग कैपिटल है और ये केवल और केवल बारिश के लिए ज्यादा फेमस है। अगर मैं बात करूं आपके आ, first governor general of India जो रहे हैं विलियम बेंटिक, इस वीक में आ जाएगा आरएमएस का रिजल्ट, क्विज भी मैं लेके आऊंगा। सत, सत्यपाल मलिक यहाँ के गवर्नर हैं और कोनराड संगमा जो हैं वो यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं। कोनराड संगमा जो है चीफ। मेघालय केवल इन दो चीजों के लिए फेमस रहता है, गारो खासी जयंतिया के लिए और आपके मौसिन राम के लिए। अगर मैं मणिपुर की बात करूं तो मणिपुर जो फेमस रहता है, एक लोकतक लेक है यहाँ पे। क्या है? लोकतक लेक, भारत के नॉर्थ ईस्ट का सबसे बड़ा ये लेक है, लोकतक लेक बड़ा फेमस है। इस पे एक नेशनल पार्क भी है, केबुल लमजाओ, तो वो तैरता हुआ नेशनल पार्क है, ठीक है, केबुल लमजाओ। बेटा माउंट बैटन आखिरी गवर्नर जनरल है, लास्ट, फर्स्ट है बेंटिक, विलियम बेंटिक। उसके बाद अगला है मिजोरम, एक और नॉर्थ ईस्ट का राज्य, आइजॉल कैपिटल है, ठीक है, के हरि बाबू यहाँ के गवर्नर हैं और जोरम थांगा जो हैं वो क्या हैं, यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं। अगर हम भाई देखें मिजोरम का इतिहास, तो मिजोरम, मणिपुर, इनका जो कल्चर रहा है वो हमेशा से एक एक जैसा ही कल्चर रहा। भले हम नागालैंड की बात करें, क्योंकि मोंगलोइड जो नस्ल थी उस नस्ल के लोग वहां पे रहते हैं, तो उनका हमेशा से म्यांमार और चाइना से जो कनेक्शन है वो रहा है, ठीक है ना, ओके। <coughs> चलो, तो नॉर्थ ईस्ट स्टेट्स के बारे में आपको सबसे बड़ी चीज क्या होती है, कैपिटल और उनका पोजीशन, वो कहां पे है। केवल ये चीजें ही आपसे पूछी जाती हैं और आपसे कोई चीज नहीं पूछता। आगे बात करते हैं नागालैंड की। नागालैंड 1963 में बना था, बस इतने इतिहास। देखो स्टेट्स जो बड़े हैं उनका मैं डेट बता रहा हूं, जो बड़े स्टेट्स हैं उनका मैं डेट्स बता रहा हूं, जो बड़े नहीं हैं, जहां पे ज्यादा चीजें फेमस नहीं है। अब मिजोरम में मुझे नहीं लग रहा कोई भी ऐसी चीज फेमस हो, है ना, या नागालैंड में कोई भी ऐसी चीज फेमस हो। नागालैंड के बारे में केवल एक चीज है कि यहाँ की ऑफिशियल लैंग्वेज इंग्लिश है, तो ऑफिशियल लैंग्वेज इंग्लिश है। अब ऑफिशियल लैंग्वेज होने के कारण ये क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है कि भारत के किस राज्य की ऑफिशियल लैंग्वेज इंग्लिश है। दूसरी चीज नागालैंड के बारे में आपको यहाँ का फेस्टिवल, हॉर्नबिल फेस्टिवल, ठीक है, यहाँ का जो फेस्टिवल है वो आपको जरूर याद करना है, क्योंकि अगर हम हॉर्नबिल फेस्टिवल की बात करें तो मुझे नहीं लग रहा इससे ज्यादा कोई क्वेश्चन पूछा जाता हो किसी फेस्टिवल का, ठीक है ना, बहुत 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 ज्यादा पूछा जाता है। ओके, तो बिल्कुल अच्छे से आपको याद रखना है। ओके जी, चलिए उसके बाद बिल्कुल नागा ट्राइब के नाम पे इसका नाम नागालैंड पड़ा है। एक और चीज थी जिसके लिए, हाँ, सतपाल मलिक को पिछले साल हटा दिया गया था, तो उस चीज के लिए भी भाई मैं बिल्कुल वो मानूंगा कि सतपाल मलिक नहीं है, बीडी मिश्रा को एडिशनल चार्ज दिया गया था, ठीक है, सतपाल मलिक को हटा करके बीडी मिश्रा, ठीक है, एडिशनल चार्ज बीडी मिश्रा को दिया गया था। ओके, तो थोड़ा सा क्योंकि ये है नहीं एडिशनल है, मींस एक स्टेट के साथ दूसरा स्टेट का वो संभाल रहे हैं, हो जाता है भारत में, आप एक स्टेट से दूसरे स्टेट को संभाल सकते हो। नेफ्यू रियो क्या है, यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं। उसके बाद उड़ीसा, उड़ीसा जो था उसे कलिंगा, आपने कभी अशोक के बारे में सुना होगा, तो कलिंगा जो जगह थी वो उड़ीसा है, जो पुराने टाइम की कलिंगा थी वो उड़ीसा है। उड़ीसा बिहार का, सॉरी बंगाल का पार्ट होता था जब बंगाल पे अंग्रेजों ने अधिकार किया, तो बंगाल का पार्ट हुआ करता था। फिर राज्यों को बांट दिया, उड़ीसा, बिहार, असम, अलग अलग राज्य बना दिए गए बंगाल से। भुवनेश्वर यहाँ का कैपिटल है और यहाँ पे क्या क्या फेमस चीजें हैं, उड़िया यहाँ की भाषा, ओडिसी यहाँ का जो क्लासिकल डांस है, और पुरी का जगन्नाथ टेम्पल जिसे व्हाइट पगोड़ा बोला जाता है, जो भगवान जगन्नाथ का एक जो विष्णु का रूप थे, तो जगन्नाथ टेम्पल जो है वो पुरी के अंदर है, बड़ा फेमस है, व्हाइट पगोड़ा नाम से इसे जाना जाता है और एक बहुत मिस्टीरियस टेम्पल इसे माना जाता है, है ना, पुरी में है जो उड़ीसा के अंदर है। दो सैनिक स्कूल है यहाँ पे, संबलपुर में और भुवनेश्वर में। भुवनेश्वर कैपिटल है, ठीक है। गणेशी लाल यहाँ के गवर्नर हैं और नवीन पटनायक जो हैं वो यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं। और नवीन पटनायक लगातार मेरे हिसाब से टू थाउजेंड के बाद लगातार नवीन पटनायक सीएम रहे हैं यहाँ के। इनके पिता थे बीजू पटनायक, जो भारत की आज़ादी में भी जिन्होंने हिस्सा लिया और सीएम भी रहे थे। तो उड़ीसा पुराना कलिंगा है और उड़ीसा में चिल्का लेक है। एक फेमस जगह क्या है यहाँ पे, चिल्का लेक, जो भारत का सबसे बड़ा लेक है। ठीक है, चिल्का लेक जो भारत का सबसे बड़ा लेक है। और famous Hirakud dam, Hirakud dam Mahanadi पे, वो भी यही है, भारत का ही नहीं दुनिया का सबसे लंबा डैम है जो हीराकुद डैम उड़ीसा के अंदर। चिल्का लेक उड़ीसा के अंदर है। ठीक है, कलिंगा के जो वॉर हुआ वो उड़ीसा के अंदर हुआ। मिस्टीरियस है कि भाई आ, ये कहा जाता है कि यहाँ पे कभी छा वो नहीं बनती, शैडो जो होती है वो मंदिर की कभी शैडो नहीं बनती। ठीक है, मंदिर की शैडो कभी भी नहीं बनती है, क्योंकि सूरज जो आता है वो ऑब्वियसली हर चीज़ की शैडो बनती है। लेकिन पुरी के जगन्नाथ टेम्पल की बेटा अभी से महामैराथन लाने का क्या फायदा है, अभी जो आ रहा है रोजाना आप इसी से कर लीजिए। उसके बाद पंजाब, देखो पंजाब का जो इतिहास रहा है, the land of five rivers, the land of five rivers. अगर भारत के इतिहास में सबसे फेमस जगहों में से एक पंजाब है, क्योंकि जो भी आता था, पंजाब केवल भारत में नहीं है, पंजाब पाकिस्तान में भी है, बहुत बड़ा राज्य है पाकिस्तान में भी, और पंजाब इंडिया में भी है, जो पहले यूनाइटेड हुआ करता था। और चौदह और पंद्रह अगस्त को क्या हो गया, चौदह अगस्त को भाई 1947 में अलग हो गया। तो पंजाब अलग हुआ था, ना कि इंडिया अलग हुआ था, याद रखना ये चीज। और पंजाब हमेशा से ऐतिहासिक रहा, क्योंकि भारत में एंटर करने के लिए उनको नदियों को पार करना पड़ता था और पंजाब में वो एंटर करते थे। तो जो इंडस के इधर का इलाका था वो बहुत बड़ा इलाका पंजाब था, लाहौर कैपिटल हुआ करता था, ठीक है। लेकिन आज के टाइम में भाई चंडीगढ़ कैपिटल है, क्योंकि भारत और पाकिस्तान का पंजाब अलग अलग हो चुका है। फेमस गोल्डन टेम्पल है जो अमृतसर के अंदर है, ठीक है, फेमस गोल्डन टेम्पल है जो अमृतसर के अंदर है, ठीक है जी। उसके अलावा भाई पंजाब में भगत सिंह जैसे क्रांतिकारी भी हुए हैं, सिख गुरु भी हुए हैं, जैसे गुरु नानक देव थे, है ना। तो पंजाब का इतिहास एक बहुत बड़ा इतिहास रहा है, ओके। तो पंजाब के बारे में आपको इतनी चीजें याद रखनी है। और अभी भगवंत मान वहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं, बनवारी लाल पुरोहित वहाँ के गवर्नर हैं। और देखो इतिहास तो पंजाब का बहुत बड़ा है, लेकिन आपको इतना याद रखना है पांच नदियों का वो आ, माना जाता है। और एक और चीज, भाखड़ा नांगल जो डैम है वो भी एक हिस्सा जो है वो पंजाब के अंदर है, ठीक है। भाखड़ा नांगल जो डैम है सतलुज रिवर पे है, उसका एक हिस्सा जो है वो पंजाब में आता है, ओके। इसके अलावा भाई पंजाब हॉकी के लिए बड़ा फेमस रहा है। पंजाब में पंजाब और सिख रेजिमेंट भारत की सबसे ज़्यादा डेकोरेटेड रेजिमेंट्स हैं।
इंटरेस्टिंग फैक्ट बहुत है पंजाब के बेटा। पंजाब में भाई गेहूं बहुत ज्यादा होता अगर हर इंसान के हिसाब से देखें, क्योंकि यूपी बहुत बड़ा है, लेकिन अगर पंजाब में हर इंसान के हिसाब से देखें तो सबसे ज्यादा गेहूं पंजाब के अंदर ही होता है। इसके अलावा पंजाब में आतंकवाद भी बहुत रहा था, खालिस्तान की मांग हुई, ऑपरेशन ब्लू स्टार हुआ, तो किसी कभी हम जरूर करेंगे आ, पंजाब के बारे में बातें। राजस्थान, देखो राजस्थान को जाना जाता था राजपुताना नाम से पुराने समय में अगर मैं बात करूं, और राजस्थान अपनी रियासतों के लिए, अपने राजाओं के लिए हमेशा से फेमस रहा है। राजपुताना भाई जहां पे राजा महाराजा राजपूत रहते थे, ठीक है, तो उसमें भाई भीलवाड़ा हुआ या फिर भाई आमेर हुआ, जयपुर का जो पुराना नाम था, तो ये सारे शहर जो थे वो पहले राज्य हुआ करते थे। जोधपुर राज्य था, ये सब राज्य हुआ करते थे और जैसलमेर भी था। तो इन राज्यों में छोटे छोटे राज्य, छोटी छोटी रियासतों को मिला के बाद में राजपूताना बना आज़ादी के बाद, और उसे फिर राजस्थान के नाम से जाना जाने लगा। लार्जेस्ट स्टेट है इंडिया का, ठीक है। भारत का जो सबसे बड़ा थार डेजर्ट है वो भी राजस्थान के अंदर है, ठीक है। जयपुर कैपिटल है, बिल्कुल अच्छे से आपको याद रखना, जयपुर उसका कैपिटल है। लेकिन ये बहुत बड़ा होने के बाद भी इसकी जो पॉपुलेशन है कम है, क्योंकि डेजर्ट ज़्यादा है यहाँ पे। इसके अलावा भाई अपने राजाओं के लिए फेमस रहा है। हल्दी घाटी का बैटल जो हुआ वो भी राजस्थान के अंदर ही हुआ था। उदयपुर फेमस शहर है यहाँ पे। इसके अलावा भैया जयपुर फेमस शहर है, जोधपुर फेमस शहर है, ठीक है जी। कलराज मिश्र यहाँ के गवर्नर हैं और चीफ मिनिस्टर हैं अशोक गहलोत। चीफ मिनिस्टर कौन है? अशोक गहलोत यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं। उसके बाद आगे सिक्किम के बारे में बात करते हैं। देखो सिक्किम, आपको मैं बता दूं, सिक्किम 1975 में भारत का राज्य बना, इंडिया का स्टेट बना है 1975 में। इंडिया का स्टेट नहीं था ये पहले, पहले जो था ये एक अलग कंट्री था, लेकिन 1974 में वहां के राजा ने बोला कि भाई हमको बना लो, भारत ने मिला लिया उसे अपने उसमें। 75 में उसको एक अलग से स्टेट ही बना दिया कि आप भारत के एक स्टेट हो। तो 1975 में सिक्किम स्टेट बन जाता है, ठीक है। क्या बनता है सिक्किम? भारत का स्टेट बन जाता है। उसके बाद कैपिटल गैंगटोक है, आपको ऑब्वियसली पता है कि जो कैपिटल है सिक्किम का वो कैपिटल गैंगटोक है। और अगर मैं सिक्किम की बात करूं तो ये स्मॉलेस्ट स्टेट है पॉपुलेशन में, ये स्मॉलेस्ट स्टेट है पॉपुलेशन में। <coughs> अब ये पॉपुलेशन में स्मॉलेस्ट स्टेट है, उसके अलावा <coughs> यहां पे नो क्राइम, कोई क्राइम यहां पे नहीं रिपोर्ट होता है। उसके अलावा और चीजें मैं बताऊं, कंचनजंगा भारत का सबसे बड़ा, ठीक है। कंचनजंगा जो माउंटेन रेंज पीक है वो भी सिक्किम में है। इंडिया का फर्स्ट ऑर्गेनिक स्टेट है, फर्स्ट ऑर्गेनिक स्टेट है इंडिया का। भारत का अगर पहला ऑर्गेनिक स्टेट की बात करें, ऑर्गेनिक मीन जहां पे आ, भाई केमिकल्स यूज नहीं होते खेती में या किसी भी चीज में, तो वो ऑर्गेनिक स्टेट है भारत का सिक्किम। तो ये चीजें ये चीजें आपको जरूर करनी है सिक्किम के बारे में। कंचनजंगा नेशनल पार्क यहाँ पे है, कंचनजंगा का जो आ, फेमस पीक है, माउंटेन पीक, वो यहाँ पे है। और एक बहुत छोटा सा राज्य है सिक्किम, और बहुत छोटा सा राज्य होने के बावजूद <coughs> अब सिक्किम के गवर्नर पे भाई मुझे भी थोड़ा सा डाउट है। हाँ, गंगा प्रसाद है, गंगा प्रसाद है, थोड़ा सा मुझे डाउट था, कोई नहीं, अब भाई चीज़ें मैं भूल जाता हूँ, इतनी चीज़ें मैं नहीं कर पाता। हाँ, पानीपत की लड़ाई में हरियाणा के बारे में ज़्यादा चीज़ें भूल गया, कोई नहीं, पानीपत की लड़ाई, तराइन की लड़ाई कभी बताएंगे जब इतिहास के बारे में चीज़ों को बताएंगे, क्योंकि टाइम का बहुत वो रहता है। गंगा प्रसाद चौरसिया, ठीक है, तो गंगा प्रसाद क्या हैं, सिक्किम के गवर्नर हैं। प्रेम तमांग जो है, प्रेम कुमार तमांग, वो चीफ मिनिस्टर हैं। सबसे छोटा स्टेट है, क्राइम फ्री स्टेट है, फर्स्ट ऑर्गेनिक स्टेट है, कंचनजंगा नेशनल पार्क यहाँ पे है, 1975 में इंडिया का पार्ट बना था। उसके बाद तमिलनाडु, तमिलनाडु को पहले मद्रास के नाम से जाना जाता था और 1967 में इसका नाम तमिलनाडु पड़ गया। पहले इसे मद्रास शहर स्टेट के नाम से जानते थे और ये मद्रास जो था तमिल लोगों के लिए 1956 में बनाया गया था। तमिल लोगों के लिए 1960 मद्रास बनाया गया था 56 में। चेन्नई यहाँ का कैपिटल है, बिल्कुल आपको पता है चेन्नई कैपिटल है, ठीक है। चेन्नई का पुराना नाम मद्रास हुआ करता था, स्टेट का नाम मद्रास हुआ करता था। एम एन रवि यहाँ के गवर्नर हैं और चीफ मिनिस्टर हैं एम के स्टालिन, है ना। चीफ मिनिस्टर रह गया था, कोई नहीं, थोड़ा जल्दबाजी में मैंने स्लाइड बनाई। चीफ मिनिस्टर हैं एम के स्टालिन। तमिलनाडु की अगर मैं बात करूं तो मदुरई का मीनाक्षी टेम्पल है, तमिलनाडु टेम्पल्स के लिए बहुत फेमस है। मीनाक्षी टेम्पल यहाँ पे है। चोला जो साम्राज्य हुआ करता था, चोला जो एम्पायर था, उसका भी बिल्कुल सेंटर जो था वो तमिलनाडु में हुआ करता था। इसके अलावा मैं बात करूं आपसे तमिलनाडु का बृहदीश्वर टेम्पल है जो तंजौर में है, है ना। तंजौर की साड़ियाँ बड़ी फेमस है, तो तंजौर में बृहदीश्वर टेम्पल है। इसके अलावा कन्याकुमारी जो है, भारत का सबसे साउथ में जो हिस्सा है, वो तमिलनाडु के अंदर पड़ता है, ठीक है। तो तमिलनाडु में भाई टेम्पल्स बड़े फेमस हैं, खासकर मीनाक्षी टेम्पल, खासकर आपका बृहदीश्वर टेम्पल, ये बड़े फेमस टेम्पल्स हैं अगर मैं तमिलनाडु की बात करूं तो। इसके अलावा चोला एम्पायर जो रहा उसका कनेक्शन तमिलनाडु से था। तमिल लोग भाई पुराने संगम जो लिटरेचर था तमिल लोगों का सबसे पुराना लिटरेचर माना जाता है, ठीक है। उसके बाद अगला है तेलंगाना। तेलंगाना भारत का सबसे नया राज्य है, ठीक है, सबसे नया है, न्यूएस्ट स्टेट है इंडिया का। अब ये न्यूएस्ट स्टेट है इंडिया का, दो हज़ार दो जून 2014 को ये भारत का राज्य बना। लेकिन तेलंगाना का इतिहास पुराना है। तेलंगाना जो था उसका बहुत दिन से लड़ाई चल रहा था कि भाई तेलंगाना को अलग करो, लेकिन 2014 में अलग कर दिया। हैदराबाद इसका कैपिटल है, मींस नॉर्थ जो आंध्र प्रदेश है वो उसमें तेलंगाना में बदल गया, ठीक है। तमिलसाई सुंदरराजन गवर्नर हैं और के चंद्रशेखर राव जब से तेलंगाना बना है 2014 से, तब से के चंद्रशेखर राव यहाँ के सीएम हैं। अब तेलंगाना के बारे में अगर मैं बात करूं तो भूदान जो मूवमेंट हुआ था, भूदान मूवमेंट बड़ा फेमस था। किसने किया भूदान मूवमेंट? विनोबा भावे ने। तो विनोबा भावे ने जो भूदान मूवमेंट किया था वो तेलंगाना में हुआ था, ठीक है। विनोबा भावे का जो भूदान मूवमेंट था वो तेलंगाना से स्टार्ट हुआ था। तेलंगाना भले ही जब नहीं था, लेकिन जो इलाका है वो तेलंगाना में पड़ता है। <coughs> ठीक है जी, बिल्कुल ये याद रखोगे। इसके अलावा तेलंगाना के हैदराबाद नाम से आपको पता है 1947 में जब आजाद हुआ तो हैदराबाद, जो हैदराबाद का इतिहास है वही तेलंगाना का इतिहास रहा। तेलुगु बोलने वाले लोग यहाँ पे रहते हैं। फेमस मॉन्यूमेंट्स की अगर मैं बात करूं तो हैदराबाद में चार मीनार है, हैदराबाद में गोलकुंडा का किला है, गोलकुंडा में कोहिनूर हीरा मिला था। तो ये सब फेमस मॉन्यूमेंट आपके कहाँ पे हैं? ये सब फेमस मॉन्यूमेंट आपके तेलंगाना के अंदर। आंध्र प्रदेश में भाई तिरुपति बालाजी का मंदिर है। आंध्र प्रदेश में विशाखापट्टनम है, बड़ा फेमस पोर्ट है भारत का विशाखापट्टनम, डीपेस्ट पोर्ट है सबसे अंदर की तरफ। तो बातें तो इतनी हैं बताने के लिए कि आ, हम बताते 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 थक जाएंगे, है ना। लेकिन जो इंपॉर्टेंट है केवल वही चीजें हमको ज्यादा करनी होती है। उसके बाद त्रिपुरा। त्रिपुरा जो है ये थ्री साइड से किससे घिरा हुआ है? ये थ्री साइड से किससे घिरा है? बांग्लादेश से घिरा हुआ है, ठीक है। त्रिपुरा सत्यदेव नारायण आर्य यहाँ के आ, गवर्नर हैं और मानिक शाह जो हैं वो यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं। अगरतला कैपिटल है। त्रिपुरा भी भाई आ, पुराने समय में हिस्सा हुआ करता था, जो आपका बंगाल था, त्रिपुरा हुआ, असम हुआ, ये बंगाल का सब हिस्सा हुआ करते थे। पर नॉर्थ ईस्ट का ना कोई पर्टिकुलरली इतना बड़ा रोल नहीं रहा था कि भाई उनके इतिहास को हम ज़्यादा तवज्जो देते हैं। कभी से हम नॉर्थ ईस्ट के इतिहास को नहीं देते। असम का जो फेमस कमांडर था जिसने औरंगजेब से हार नहीं मानी, इस बार 26 जनवरी पे वो असम की झांकी में था, तो उसका 400वां शायद बर्थ वो मनाया गया था, तो उनको भी हम इतना वो नहीं तवज्जो देते हैं। क्यों? क्योंकि हमारे इतिहास में भाई ज़्यादातर वही हमने पढ़ा जो मेन सेंट्रल इलाके में या नॉर्थ इलाके में जो हुआ, साउथ के बारे में भी हम ज़्यादा चीज़ें नहीं पढ़ते हैं। तो तीन साइड से ये घिरा हुआ है, बांग्लादेश से बहुत छोटा स्टेट है, ज़्यादा बड़ा है नहीं। अगरतला यहाँ का कैपिटल है, सत्यदेव नारायण आर्य गवर्नर हैं और चीफ मिनिस्टर हैं मानिक साहा। उसके बाद उत्तराखंड। उत्तराखंड टू में अलग हुआ। किससे अलग होता है ये? उत्तर प्रदेश से अलग होता है। मीन्स उत्तर प्रदेश का जो पहाड़ी इलाका था, अब ये फेमस है नंदा देवी, बहुत फेमस है उत्तराखंड। यहाँ पे नंदा देवी जो पीक है वो है। यहाँ पे भाई चार धाम हैं जिनमें से फेमस बद्रीनाथ, केदारनाथ है, ठीक है। यहाँ पे भाई यमुनोत्री गंगोत्री हैं, जो गंगा निकलती है भागीरथी के रूप में वो यहीं से निकलती है, यमुना जो निकलती है वो यहीं से निकलती है, ठीक है। यहाँ पे फेमस शहर ऋषिकेश है। यहाँ पे भाई फेमस शहर देहरादून है जो इसका कैपिटल भी है। देहरादून में भाई इंडियन मिलिट्री एकेडमी है, आपका आरआईएमसी यहाँ पे है, ठीक है ना। तो ये आपको सारी चीजें भाई उत्तराखंड के बारे में मेनली मेनली पता है, है ना। उत्तराखंड में भाई कॉर्बेट नेशनल पार्क है, जिसे अब रामगंगा नेशनल पार्क के नाम से जाना जाता है, जो भारत का पहला नेशनल पार्क था, वो कॉर्बेट नेशनल पार्क उत्तराखंड में है। नंदा देवी जो है भारत की फेमस माउंटेन पीक है, वो यहाँ पे है। कुमाऊं और गढ़वाल जो हैं वो उत्तराखंड से रिलेटेड है, ठीक है। उसके अलावा <coughs> बुग्याल जो यहाँ पे ग्रासलैंड है वो उत्तराखंड के अंदर है। तो ये चीजें उत्तराखंड के बारे में। गुरमीत सिंह यहाँ के गवर्नर हैं और पुष्कर धामी यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं। तो उत्तराखंड के बारे में इतनी चीजें भी आप याद कर लोगे तो आपका ऑब्वियसली ठीक रहेगा। उसके बाद उत्तर प्रदेश, लखनऊ कैपिटल है। उत्तर प्रदेश को उत्तर प्रांत के नाम से जाना जाता था या फिर यूनाइटेड प्रोविंस के नाम से जाना जाता था, संयुक्त प्रांत के नाम से। असलियत में जब भारत आजाद हुआ तो इसका नाम संयुक्त प्रांत था, ठीक है। उत्तर प्रांत भी नहीं बोलेंगे, इसका नाम यूनाइटेड प्रोविंस था, ठीक है, संयुक्त प्रांत था। और नाइनटीन चौबीस जनवरी को नाइनटीन फिफ्टी में इसका नाम उत्तर प्रदेश पड़ जाता है। पहले इसका कैपिटल हुआ करता था इलाहाबाद, बाद में 1936 में कैपिटल कर दिया गया लखनऊ, और आज भी कैपिटल लखनऊ है। आनंदीबेन पटेल यहाँ की गवर्नर हैं। और अगर मैं बात करूं उत्तर प्रदेश की तो उत्तर प्रदेश इतना फेमस रहा है। अगर हम इतिहास की बात करें, बनारस जो शहर है वाराणसी, वो उत्तर प्रदेश में रहा, ठीक है। वाराणसी के पास भाई सारनाथ जो है वो उत्तर प्रदेश का हिस्सा रहा है, ठीक है। उसके अलावा भाई उत्तर प्रदेश में फेमस हस्तिनापुर है जो महाभारत काल में पांडवों की और कौरवों की राजधानी थी ऑब्वियसली। मथुरा फेमस उत्तर प्रदेश में है, अयोध्या उत्तर प्रदेश में है, ठीक है। भारत का सबसे बड़ा पॉपुलेशन में कोई स्टेट है तो वो उत्तर प्रदेश है। तो उत्तर प्रदेश के बारे में तो जानने को इतनी चीजें हैं। एकमात्र यहाँ पे नेशनल पार्क है दुधवा नेशनल पार्क, ठीक है। चित्रकूट भी यहीं पे है। बहुत जगह है उत्तर प्रदेश में तो बताने के लिए, ठीक है ना। तो उत्तर प्रदेश तो काफ़ी फेमस रहा है हमेशा से, ऐतिहासिक रूप से भी उत्तर प्रदेश फेमस रहा है। गंगा यमुना के बीच का इलाका भी पूरा का पूरा उत्तर प्रदेश में, जिसे दोआब बोलते हैं। यहाँ पे सबसे ज़्यादा गन्ना होता है, यहाँ पे सबसे ज़्यादा वीट होता है, ठीक है। तो सारी चीज़ें उत्तर प्रदेश के बारे में बताने को बहुत सी चीज़ें हैं। सबसे ज़्यादा नेशनल हाईवे जो हैं वो उत्तर प्रदेश के अंदर हैं। एक्सप्रेस वे जो बन रहे हैं भाई वो पुराने, वो सब उत्तर प्रदेश के अंदर सबसे बड़े हैं, ठीक है जी। योगी आदित्यनाथ यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं। आखिरी राज्य है हमारा वेस्ट बंगाल। वेस्ट बंगाल भारत के इतिहास में बहुत फेमस रहा क्योंकि अंग्रेज जो आए थे उन्होंने सबसे पहले कहीं राज किया था तो वो बंगाल पे राज किया था, तो इसलिए भारत की आज़ादी की लड़ाई में बहुत नाम रहा वेस्ट बंगाल का। राजा राममोहन राय हों, रविंद्रनाथ टैगोर हों, दादा भाई नौरोजी हों, ये सब कहाँ से थे? रविंद्रनाथ टैगोर, दादा भाई नौरोजी, ठीक है, ईश्वर चंद्र विद्यासागर, ठीक है, ये सब के सब कहाँ से? बंगाल से संबंधित थे। नेताजी सुभाष चंद्र बोस, ठीक है, सब बंगाल से, उस टाइम के बंगाल से। कोलकाता कैपिटल है, कलकत्ता के नाम से पहले जाना जाता। सीवी आनंद बोस यहाँ के गवर्नर हैं और चीफ मिनिस्टर हैं ममता बनर्जी। और यहाँ पे अगर फेमस जगहों की बात करूँ तो भारत में जो बैरकपुर में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति शुरू हुई वो भी वेस्ट बंगाल के बैरकपुर से शुरू हुई थी। <coughs> ठीक है जी। तो बंगाल का भारत के इतिहास में और खासकर भारत के आज़ादी की लड़ाई में बहुत बड़ा योगदान रहा है। बिल्कुल प्रयागराज फेमस है, तो बताने को तो बहुत सी चीजें हैं। वीट में सबसे ज्यादा बेटा यूपी है, एमपी थोड़ी है, यूपी सबसे ज्यादा है। उसके बाद अब हम आ, यूनियन टेरिटरी, देखो यूनियन टेरिटरी होती क्या है। यूनियन टेरिटरी की मैं बात करूं तो यूनियन टेरिटरी एक ऐसी चीज है जो स्टेट नहीं है कंप्लीट, जो सेंट्रल गवर्नमेंट के हाथों में है, कि एक ऐसी जगह जो भैया विवादित रही थी पहले और बहुत छोटी थी, जिसे हम स्टेट बनाने में कतराते हैं। जैसे अंडमान निकोबार, अंडमान निकोबार जो है एक आइलैंड का ग्रुप है, तो उसे हमने कभी कंप्लीट स्टेट नहीं माना, उसे हमने यूटी बना दिया, यूनाइ-, आपका यूनियन टेरिटरी बना दिया 1956 में, ठीक है। पोर्ट ब्लेयर यहाँ का कैपिटल है। अगर मैं अंडमान निकोबार की बात करूं तो भाई अंडमान निकोबार जो है वो बहुत से इसमें आइलैंड है, अंडमान है अलग, निकोबार है अलग। यहाँ पे फेमस फेमस चीजें क्या हैं, यहाँ पे बैरन जो है वो भारत का एकमात्र वॉल्केनो है, ठीक है। उसके अलावा यहाँ पे फेमस चीजें क्या हैं, पोर्ट ब्लेयर का सेल्यूलर जेल है, ठीक है। इसके अलावा क्या है, सेंटिनल और ऑगेन, ऑगेंस, मुझे याद नहीं आ रहा पूरी तरीके से, यहाँ पे ट्राइब्स जो रहती हैं, ठीक है। इसके अलावा भाई इंदिरा पॉइंट जो इंडिया का सबसे साउथ पॉइंट है वो निकोबार के अंदर है, ठीक है। तो ये सारी चीजें क्या हैं, देवेंद्र कुमार जोशी यहाँ के लेफ्टिनेंट गवर्नर है। अब लेफ्टिनेंट गवर्नर जो होता है वो यूटी का होता है, स्टेट का नहीं होता, कोई चीफ मिनिस्टर यहाँ पे नहीं है। उसके बाद अगला है चंडीगढ़। चंडीगढ़ भी 1966 में हरियाणा पंजाब के विवाद को देखते हुए अलग से यूटी बना दिया, ठीक है। यहाँ पे लेफ्टिनेंट गवर्नर नहीं होते, यहाँ पे होते एडमिनिस्ट्रेटर। एडमिनिस्ट्रेटर मीन्स एक आईएएस अधिकारी रहेगा, ठीक है, एक आईएएस अधिकारी रहेगा और वो संभालेगा इन चीजों को। अगला है दादर नगर हवेली और दमन दीव। देखो जब गोवा वाले पोर्तुगीज गए थे तो उनका कब्जा केवल गोवा पे नहीं था, उनका कब्जा दादर नगर हवेली और दमन दीव पे भी था, ठीक है। लेकिन 2019 में दोनों को इकट्ठा करके बना दिया गया दादर नगर हवेली एंड दमन एंड दीव। कैपिटल है इसका दमन। पहले दादर नगर हवेली का कैपिटल सिलवासा हुआ करता था, ठीक है जी। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, आगे है NCT of Delhi, national capital territory. National capital territory 1991 में इसका नाम एनसीटी ऑफ दिल्ली पड़ा, नेशनल कैपिटल टेरिटरी, ठीक है। पहले इसका नाम केवल दिल्ली हुआ करता था, लेकिन आज इसका पूरा नाम एनसीटी ऑफ दिल्ली है। दिल्ली इसका कैपिटल है और यहाँ के जो लेफ्टिनेंट गवर्नर है विनय कुमार सक्सेना हैं और यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं अरविंद केजरीवाल। बताने का कोई चीज यहाँ पे है नहीं, इंडिया गेट यहीं पे है, आपका <laughs> रेड फोर्ट यहीं पे है, कुतुब मीनार यहीं पे, मीन भारत की सारी फेमस चीजें जो आपको वो दिल्ली के अंदर, क्यों? क्योंकि ये भारत का कैपिटल है। संसद भवन यहीं पे है, राष्ट्रपति भवन यहीं पे है, तो दिल्ली तो बड़ी फेमस है, है ना। और दिल्ली के अभी आखिरी में मैं कराई देता हूँ, और दिल्ली के लिए हमेशा भाई राजा महाराजाओं के बीच लड़ाई रही है। आपको पता है दिल्ली सल्तनत में दिल्ली भारत का कैपिटल रहा था, उसके बाद अंग्रेजों ने दिल्ली को भारत का कैपिटल बनाया, तो दिल्ली हमेशा से सेंटर रहा है। दिल्ली का पुराना नाम इंद्रप्रस्थ था। दिल्ली का पुराना नाम क्या है? इंद्रप्रस्थ है, ठीक है। दिल्ली जो कैपिटल बनाई पृथ्वीराज चौहान ने, अनंगपाल तोमर को दिल्ली का फाउंडर माना जाता है। ओके जी, चलिए उसके बाद जम्मू एंड कश्मीर 2019 में क्या हुआ, सेंट्रल गवर्नमेंट ने आर्टिकल 370 हटा दिया। आर्टिकल 370 के तहत जम्मू कश्मीर को और लद्दाख को स्पेशल स्टेटस था, लेकिन ये रिमूव कर दिया जम्मू कश्मीर से 2019 में, ठीक है। तो इसको यूटी बना दिया, यूनियन टेरिटरी बना दिया। श्रीनगर कैपिटल है और अगर मैं जम्मू कश्मीर की बात करूं तो यह हमेशा से भारत का बड़ा फेमस वो रहा है। और 1947 में इस पे विवाद हुआ, जिसकी वजह से भारत और पाकिस्तान के बीच भी जम्मू कश्मीर को लेकर के हमेशा से विवाद रहा है। दो कैपिटल हैं, श्रीनगर है आपकी गर्मियों की कैपिटल और सर्दियों की कैपिटल है जम्मू, ठीक है। जम्मू कश्मीर की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे फेमस झेलम रिवर है और झेलम पे है फेमस फेमस वूलर लेक, जो भारत का सबसे बड़ा लेक है, ठीक है। वूलर जो लेक है भारत का सबसे बड़ा फ्रेश वाटर लेक, वो कहाँ पे है? वो आपका श्रीनगर के पास है, ठीक है। और भी बहुत सी चीजें हैं जम्मू एंड कश्मीर के बारे में, लेकिन धीरे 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 हम चीजों को भी करेंगे। मनोज सिन्हा यहाँ के क्या हैं, लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं, और अब जब इलेक्शन होंगे तो यहाँ चीफ मिनिस्टर भी बनाया जाएगा, ठीक है जी। उसके बाद लद्दाख, लद्दाख भी 2019 में अलग हुआ, बिल्कुल लद्दाख और पहले ये हुआ करते थे। लद्दाख जो है मेनली बुद्धिस्ट लोग यहाँ पे रहते हैं, बुद्धिस्ट मोनेस्ट्रीज हैं। लेह की मैं बात करूं तो लेह में भारत का सबसे हाईएस्ट एयरपोर्ट है, ठीक है। और यहाँ पे दो डिस्ट्रिक्ट है मेनली, लेह एंड कारगिल। कारगिल में 1999 में वॉर हुआ था, हाईएस्ट जो आ, हवाई अड्डा है, एयरपोर्ट है, वो यहीं पे है और हाईएस्ट जो रोड है वो भी आपका यहीं पे है, ठीक है। लेफ्टिनेंट गवर्नर है राधाकृष्ण माथुर। <coughs> लद्दाख फेमस है मोनेस्ट्रीज के लिए, लद्दाख फेमस है भाई, वहाँ पे मुस्लिम और बुद्धिस्ट लोग ज़्यादा रहते हैं, ठीक है जी। लेह वहाँ पे फेमस जगह है। सियाचिन का जो ग्लेशियर है वो यहाँ पे है। जो आपका फेमस हेमिस नेशनल पार्क है भारत का सबसे बड़ा, वो लद्दाख के अंदर है। पीओके का जो हिस्सा है बहुत बड़ा, वो लद्दाख के अंदर है। और भारत की सबसे बड़ी लार्जेस्ट यूनियन टेरिटरी है ये, लार्जेस्ट यूटी है लद्दाख। उसके बाद लक्षद्वीप, लक्षद्वीप जो है कावारत्ती यहाँ का कैपिटल है। लक्षद्वीप की मैं बात करूं, स्मॉलेस्ट यूटी है, स्मॉलेस्ट यूटी है भारत का। इसमें दो हैं, लक्षद्वीप और मिनीकॉय आइलैंड, ठीक है। स्मॉलेस्ट यूटी है और हाईएस्ट लिटरेसी रेट है यहाँ का। अभी आया था rimc में, हाईएस्ट लिटरेसी जो रेट है वो किसका है आपका, लक्षद्वीप का है। केवल 32 स्क्वायर किलोमीटर का एरिया है, मींस बहुत छोटा है, 32 स्क्वायर किलोमीटर का यहाँ पे एरिया है, बहुत छोटा है आपका लक्षद्वीप। कावारत्ती कैपिटल है और छोटा सा आइलैंड ग्रुप है जो स्मॉलेस्ट यूटी है, लेकिन सबसे ज्यादा लिटरेसी रेट यहाँ पे है इसका, लक्षद्वीप का। उसके बाद पुडुचेरी, पुडुचेरी जो है ये एक नहीं था, ये फ्रेंच लोगों से आजाद हुआ, आपको पता होगा 1954 में फ्रेंच लोग गए भारत से, तो वो क्या करके गए, एक ऐसा जगह थी जहां से, मींस आजादी के बाद भी पुडुचेरी और गोवा बाद में आजाद हुए। फ्रेंच ने उन्नीस सौ चौवन में इसको आजाद किया। और कमाल की बात यह है कि पुडुचेरी जो है वो केरला में तो पुडुचेरी का माहे है, ठीक है। उसके अलावा कैराकल है, ठीक है, स्पेलिंग में थोड़ा सा थोड़ा सा मिस्टेक हो जाएगा, यनम है और पुडुचेरी है। मींस ये आपका आंध्र प्रदेश के अंदर भी है, ये आपका तमिलनाडु के अंदर भी है, मींस ये आपके तीन स्टेट के अंदर चार डिस्ट्रिक्ट हैं अलग अलग, और उनसे मिलकर के पुडुचेरी बनता है। छोटा सा है, ज्यादा बड़ा नहीं है, लेकिन तीन जगह से मिलकर के। यहाँ पे एक फेमस जगह है ऑरविल आश्रम। ऑरविल आश्रम जो है ये क्या है, ये औरबिंदो घोष का है, जो एक महान क्रांतिकारी थे। औरबिंदो घोष का ऑरविल आश्रम है। तमिलसाई सुंदरराजन और एन एन रंगास्वामी के यहाँ हैं, ये आके इसके चीफ मिनिस्टर हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ कंप्लीट हो जाता है। तो 28 स्टेट्स एंड 8 यूनियन टेरिटरीज रही हैं। भारत के जो राज्य हैं वो 28 हैं, भारत के यूटीज जो हैं वो 8 हैं। क्योंकि एक क्लास में भाई बड़ा आ, टाइम लग जाता चीज़ों को कराने में, और बड़ा टाइम लगा है, मुझे पता है कि एक घंटा चार मिनट का क्लास हो चुका है। और आपको मैं सल्यूट करना चाहूँगा कि आप आधे घंटे की क्लास में एक घंटे तक रुके रहे, है ना।
तो बेसिक चीजें क्या याद रखनी है, किसी स्टेट की छोटी मोटी बातें जो नेशनल पर्सपेक्टिव पे बहुत इंपॉर्टेंट हो, लाइक क्लासिकल डांस क्या है, यहाँ पे कोई फेमस चीज़ क्या है, ये स्मॉलेस्ट या हाईएस्ट, या फिर कोई ऐसी चीज़ भाई यहाँ पे आ, कंचनजंगा है, यहाँ पे भाई कोई भी चीज़, जैसे सपोज करिए के टू है, माउंट के टू लद्दाख के अंदर है, है ना, सियाचिन ग्लेशियर लद्दाख के अंदर है। तो आपको पता होना चाहिए कि देश की जो फेमस जगह है वो यहाँ पे है या नहीं है। <coughs> ठीक है, चलिए बहुत बहुत आप सभी का धन्यवाद। आप रुके एक घंटे से ज़्यादा। आरएमएस का रिजल्ट जो है वो इस वीक आ जाएगा, सैनिक स्कूल का रिजल्ट 12 जनवरी तक आएगा। तो बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का और मिलते हैं फिर आपसे। ठीक है जी, चलिए। <coughs>